हेई गेमर्स तो कैसे हो मेरे भाई हो क्या हाल आप सब के I hope आप सम्मस्थ होंगे तो गाईस आज की सीडियो में आपको बताने वाला हूँ बेसिक सेटिंग्स के बारे में किस सेटिंग को आफ रखना चाहिए किस सेटिंग को आउन रखने से क्या होता है कम्प्लीट डीटेल में एक्स्प्लेन करूँगा और आज की सीडियो को आप लोग इंट तक देख लोगे तो आपको किसी और वीडियो को देखने की जरुद नहीं पड़ेगी आपको सबी सेटिंग्स के बार में पता चल जाएगा और आप लोग सबी सेटिंग्स को सही से यूज करके अपने गेमप्ले को और भी अच्छा कर पाएंगे और बहुत अच्छे से गेम खिल पाएंगे तो वीडियो को इंट तक देखते रहेगा बहुत सा इंफर्मिशन आपको मिल जाएगी अगर आपको वीडियो चल लगे तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना सभी के साथ औ अब इसको always on आपको रखना है कभी भी इसको close मत करना scope open मत करना अगर आपके में जो left side वाला fire button है यह नहीं दिखता है इसका मतलब वो close पे set है ठीके जह पर आपके आपके में इसका मतलब यह close पे set है आपको इसको always on कर देना है always on कर दोगे यह दिखने लगेगा और work भी करे यहाँ पर आपको दोनों चीज़े work करती है bolt action और work करेगा तो यहाँ पर tap पे set है जैसके आपको देख सकते हो कि मैं sniper use करता हूं तो जैसे मैंने scope in किया उसके बद फायर कर दिया और यहाँ पर scope in पे मुझे क्लिक करना पढ़ रहा है और फायर पर भी क्लिक करना पढ़ रह दें लेकिन यहाँ पर आप लोग अगर scope open करें बिना fire करना चाहते हो इस sniper से तो एक बार क्लिक करूगे fire हो जाएगा और अगर आप लोग इसको release पर set कर देते हो तो क्या होगा मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पर जैसे fire वाले पर click किया आप लोग दिसे तो fire भी नही scope open हो गया automatically और यहाँ पर stop firing का एक option आ रहा है जो कि fire बटन था वहाँ पर stop firing आ रहा है और right में आप लोग देते हो तो अभी तक finger मैंने नहीं अटा है जैसे हटाऊंगा automatic fire हो जाएगा ठीक है तो आपको कभी भी इसको release पर नहीं रखना है हमेशा tap पर रखना और यही सेम च button से तब तक fire नहीं होगा तो इसको हमेशा tap पर रखना तो यह आपकी fire setting हो जाती है उसके बाद आती है scope setting scope setting में आपको past settings देखने को मिल जाती है सबसे पहली setting है scope mode scope mode में आप लोग देते हैं कि मैंने mix पर रखा हुआ है आप लोग मिक्स पर रखें बहुत ही अच्छी setting है अगर आप लोग hold करते हैं tap करते हैं तो क्या होगा वह मैं आपको बताओंगा उसके बाद mix के बाद मिक्स पर रखने पर क्या होता ठीक है तो यहाँ पर tap पर कर देता हूँ पहले मैं tap पर करने किया आप लोग देते हैं जैसे मैं scope को open कर रहा हूँ तो मैंने finger हटा दिया scope open और जैसे मुझे scope को बंद करना होगा, तो मुझे दुबारा से scope पे click करना होगा, यह आप लोग यूज़ करते होंगे, ऐसे ही होता होगा, तो आप लोग इसको hold पे कर दूगे, क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूँ, hold पे करने के बाद, आप लोग जैसे scope पे click करोगे, और को open करोगे जैसे कि आप लोग देसे तो मैंने hold वाली सेटिंग अभी यूज कर रहा हूँ ठीक है mix के अंदर यहाँ पर मैंने finger चैसी हटाऊंगा करने लगेगे ठीक है तो आपको 0.3 सेकंड पहले अगर आपको tap वाली सेटिंग यूज करने है जैसे कि sniper यूज करने है तो आपको क्लिक करके हटा देना है finger को तुरहन जीरो पर वाली सेकंड से पहले और अगर आपको यहाँ पर करनी है hold वाली सेटिंग तो आप लोगों समझ में नहीं आता है लेकिन जब आप लोग यूज करोगे तो automatically आपकी समझ में आ जागा mix वाला यूज करके देखना उसके बाद यहाँ पर आपको देसे तो camera rotation while ADS तो यह मेरा enable है enable ही आपको हमेशा रखना है अगर आप लोग zero player नहीं हो अगर आप लोग zero player हो तो आप लोग Disable भी कर सकते हो जैसे कि मैंने उसके बाद मैं finger से इधर उधर कर रहा हूँ, मैं zero use ही नहीं कर रहा हूँ, मैं finger से इधर उधर कर रहा हूँ, fire करते हैं से मैं भी aim ले रहा हूँ, यसे कि आप लोग require control करते होगे, तो आप लोग ऐसे ही करते होगे, अगर आप लोग zero player नहीं हो तो आप लोग scope open करते होगे, उसके बाद जो finger है, उसको धीरे धीरे नीचे ले जाता होगे, fire जो recoil control हो जाता होगा, लेकिन अगर हम इसको कर देते हैं, disable, disable करने के बाद क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूँ, scope open किया, उसके बाद जो scope है, मैं इधर उदर कर रहा हूँ, लिकिर हो ही नहीं रहा है, जैसे कि आप लोग देते हैं, बिल्कुल ऊपर चला जागा, recoil control ही नहीं होगा, तो अगर आपके में यह problem आ रही है, तो इसको enable कर देना, आपका जो scope है, वो आप लोग aim ले पाओगे, open करने के बाद, और recoil भी control कर पाओगे, इसके बाद यहाँ आप देख लेते हैं, quick scope switch, तो यह अगर मैं इसको disable कर देता हूँ, तो disable करने के बाद, वो आप्शन ही gap हो जाएगा, ठीक है, जो कि quick scope switch वाला है, वो option gap हो जाएगा, और यहाँ से मुझे switch करना पड़ेगा, ठीक है, मुझे यहाँ से red dot लगाना पड़ेगा, bag open करके, तो हमेशा उसको enable रखना, आप लोग फ यह set है tap to switch पर, tap to switch पर क्या होगा, आप लोग दिसे तो मेरे M4 में यहाँ पर candidate side button लगा हुआ है, तो आप लोग दिसे तो यहाँ पर main लिखा हुआ है, और उसके बाद slide पर कर देंगे, तो slide हो जाएगा, slide पर क्या होगा, इसको open करने पर, जो candidate side button हो जाएगा, और यहाँ अगर हम लोग इसको main पर कर देते हो, तो scope open होगा, success वाला, ठीक है, तो हम लोग अगर इसको slide पर कर देंगे, फिर से वो candidate side button open होगा, तो इसको कभी भी आप लोग tap to switch पर मत use करना, हमेशा tap to use पर switch करना, tap to use पर क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूँ, अभी scope पर क्लिक यहाँ पर red dot दिखा रहा है, इस पर direct के लिए करूँगा, candidate side open हो जाएगा, दो scope आपको control के option मिल जाते है, जिसमें आप लोग directly candidate side open कर सकते हो, और यहाँ पर success भी open कर सकते हो, दो आपको scope mode यहाँ से मिल जाते है, तो आप लोग इसको हमेशा tap to use करना, अगर use करना चाहते हो और इसके बाद देती है focal light adjustment, यहाँ पर tap और hold के option मिल जाता है, अपको यह अभी new setting है, इस setting को आपको हमेशा tap पर रखना है, कभी भी hold मत करना, hold करने के बाद बहुत problem होती है, मैंने use करके देखा है, आप लोग इसको हमेशा tap पर रखना है, tap पर करने पर क्या होगा, मैं आ पर cut करने बाद आपको जैसे चोटा बड़ा अराम से हो गया, फिर से चोटा करके cut कर दिया, बहुती easily हो गया, जैसे कि अभी तक होता था, लेकिन 1.5 या 1.6 के update में यह वाली setting add हो थी, किस setting में, किस update में add हो थी, यह तो मुझे नहीं ध्यान है, लेकिन आप यह add हो थी, add ह होने के बाद यहां पर hold पर गलती से भी अगर हो जाता है आपका, तो क्या होगा, मैप को दिखा देता हूँ, scope open हुआ, उसके बाद अगर आपको छोटा करना है या फिर बड़ा करना है, तो आप लोग इस पर जैसी click करोगे, और जैसे finger को हटा लोगे गलती से, तो यहां पर automatically बंद हो जाएगा, तो आपको हमेशा इस पर click करके रखना होगा, उसके बाद ऊपर करोगे, छोटा बड़ा कर सकते हो, उसके बाद अगर आप तो इसको cut करो या फिर ना करो, आप finger जैसी हटाओगे screen से, तो वो automatically cut हो जाएगा, जैसे कि आप लोग देखा, अभी तक म यूज कर सकते हो, उसके बाद आती है, पीक वाली सेटिंग, तो पीक वाली सेटिंग बहुत ही सिंपल है, जैसे कि स्कोप वाली सेटिंग थी, वैसे पीक वाली है, तो यहाँ पर मेरा enable है, तो पीक दिख रहे हैं, यह पीक वाले option दिख रहे हैं, यह दोनों के दोनों, लगे एंड इसके बाद देते हैं इसमें 3-4 सेटिंस है जैसे कि आप तो यहां पर लीन मोड पहले देख लेते हो तो मिक्स पे सेट है टैप और होल्ड वही चीज आ जाती है जैसे कि मिक्स पे सेट है तो मैं इसको टैप पे कर देता हूं पहले टैप पही समझ भी आएगा ट जैसे स्क्रीन पर क्लिक करके रखूंगा स्कोप ओपन है पीक भी ए ठीक है और जैसे फिंगर फिर से हटाओंगा वही स्कोप वाली सेटिंग है होल्ड हमेशा रखना होल्ड यहां फिर मिक्स तो अगर आप लोग मिक्स यूज़ कर लोगे तो दोनों चीज़े इसमें वर् यह मिक्स वाली सेटिंग जब लोग यूज़ करूगे तभी आपको समझ में आएगा ऐसे समझ में नहीं आएगा जाएगा उसके बाद यह पीक और ओपन स्कोप सेटिंग तो आप लोग दिसेबल है डिसेबल पर क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे कि मैं पी इनेबल रखता है आप लोग भी इनेबल पर यूज़ कर सकते हो उसके बाद आप लोग लाज्ट सेटिंग देशते हैं बेसिक कंट्रोल में जिसका नाम है कैमरा रोटेशन वाइल लेडिंग पीक सेटिंग में जिसमें आप लोग दिसेबल करोगे तो क्या प्रॉब्लम हो इसको डिसेबल करने के बाद मेंने पिक किया पिक करना बाद मैं फिंगर इधर उदर कर रहा हूँ आप लोग अपनी जगह से नहीं हट रहा हूँआ तो आप लोग हमेशा उसको इनेबल रखना नहीं तो आपको बहुत प्रॉब्लम होोगी एम जाएगा एँए अन इधर- मत करना तो guys यह आपके basic control थे इसके बाद advanced control में चलते हैं और देखते हैं कौन-कौन से controls add हुए और कौन से control से क्या होता है तो यहाँ पे सबसे पहले features दिख जाते हैं उसके बाद यहाँ पे assist करके feature है उसके बाद zero scope aim setting ठीक है तो यही settings है यहाँ पे universal mark हमेशा enable रखना universal mark क्या होता है मैं आपको दिखा दीता हूँ यह ठीक है यह आपका universal mark है तो आप लुक देसे तो यहाँ पे मुझे attack वाला mark करना है कर सकता हूँ नहीं तो वह मार्क वाला option चला जाएगा और आप लोग enemies भी head नहीं कर पाऊगे और आप लोग किसी को बता भी नहीं पाऊगे कि आपके पास ammo चाहिए आपको या फिर एसेंबल होना है या फिर attack करना है क्या करना है या आप लोग नहीं बता पाऊगे ठीक है तो हमेशा इसको इनेबल रखना उसके बाद headshot sound effect इसके बार में आपको पता ही है कि आपको जब किसी को मारते हो headshot तो उसको अलग sound आता है टन से होता है तो बहुत ही अच्छा लगता है तो हमेशा इसको इनेबल रखना टन टन करके आवाज आती है आपको पता चल जाता है कि headshot पढ़ा है या फिर body shot पढ़ रहे है तो आपको इसको इनेबल रख सकते हो उसके बाद jump and claim बहुत ही घटिया setting है हमेशा disable रखना कभी इनेबल मत करना है यह मैं क्यों बोल रहा हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर disable है अब यहाँ पर जो jump वाला option है एक ही दिख रहा है तो इससे मैं jump भी कर पा रहा हूँ अगर claim करना है तो मैं इसके उस पार भी जा सकता हूँ और इसके ऊपर भी चाड़ सकता है एक तो jump वाली यहाँ पर देखे इसके पास आया है फिर भी jump कर रहा है ठीक है उसके उपर नहीं चड़ रहा है सिर्फ jump करना है अगर मुझे चड़ना इसके उपर या फिर इसके उस पार जाना है तो इसके नीचे एक setting दिख रही है जो की claim किया अगर मैं spec click करूँगा त मैं बता भी चुका हूँ तब भी बहुत सारे लोगों की comment आते तो यह आप लोग देशो तो मेरा disable है enable करने पर क्या होगा disable करने पर क्या होगा यह मैं आपको दिखा देता हूँ तो अभी disable है disable पर आप लोग देशो तो जो prone वाला option सो हो रहा है नीचे सबसे यहाँ पर prone व वाला option नहीं शो हो रहा है तो यहीं से शो होगा आप लोग हमेशा उसको enable से disable कर देना यहाँ पर आपका enable होगा इसको disable कर देना आपका जो prone वाला option वो शो होने लगेगा अभी आप लोग देशो तो prone वाला option शो नहीं हो रहा है और यहाँ पर मैं crouch कर रहा हूं तो crouch तो हो उसके साथ साथ अगर मैं crouch पे थोड़ी दिर के लिए प्रेस करके रखूंगा तो यहां पे लेट भी जा रहा है मतलब कि जो prone वाली setting थे वो crouch में add कर दीगे crouch वाले button में आप लोग जैसे उसको थोड़ी दिर दबा के रखूंगे तो आपका जो character है वो automatically late जाएगा आपको prone व हमेशा इसको disable लगना आप लोग दिसो तो जो मेरी setting है आप लोग अगर यह वाली setting यूज करोगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा यह मैं क्यों बोल रहा हूँ यह मैं आपको बता भी चुका हूँ बहुत सारी setting बारे में आपको समझ में आ चुका होगा कि इन से वाले पर click भी नहीं करना पड़ेगा नेट automatically fake देगा तो यह चीज हो जाती है यहाँ पर on करने पर इसको अगर मैं इसको कर देता हूं disable करने पर क्या होगा तो यह आप लोग देते हो जैसे इस पर click कर रहा है वो नेट automatically cook हुआ जा रहा है तो कभी भी इसको आप लोग enable मत करना हमेशा disable लखना quick throw वाली feature को उसके बाद यहाँ पर आप लोग देते हो throw ball quick wheel अब यहाँ पर इस पर भी click करते हो और दिखा देता हूं मैं आपको जैसे कि आप लोग यहाँ पर switch कर लेते हो switch करते भी तो यहाँ पर cook हो जाएगा जैसे कि मुझे यहाँ पर switch करना है molly में तो मैं इस पर click किया उसके throw नहीं हुई है और यहाँ पर फिर से मुझे smoke लेना है तो smoke भी ले सकता हूं लेकिन अगर मैं उसको throw पे set कर देता हूं तो यहाँ पर switch पे set है इसको throw पे set करते हो throw पे क्या होगा मैं आपको दिखाता हूं यहाँ पर जैसे मैं select करूंगा कोई भी चीज वो automatically throw कर देगा यह देखें ठीक है वो automatically यहाँ पर cook कर देगा जैसे कि Molly select कर लिया और जैसे मैं finger को हटाऊंगा तुरंद fake देगा तो यह चीज हो जाती है इसके साथ अगर आप लोग throw पे set कर दोगे तो throw कर देगा और switch के साथ साथ ही कर देगा जैसे कि Molly हाथ पे smoke लिया और यहाँ पे smoke वो cook क click नहीं कर रहा हूं तो हमेशा इसको करना आप लोग switch पे switch पे throw नहीं करेगा जब तक आप लोग fire पे click नहीं करोगे ठीक है यहाँ पे आप लोग select कर लोगे select करने के बाद इस पे fire वाले पे click करके आप लोग throw कर दोगे तो जो setting मैंने आपको बताईए वही रखना आप लो jump एक new setting है यह setting उसके बाद tap the screen the mark location जो इस पे new लिखा हुआ है इस setting के बारे में उसके बाद यहाँ पे main screen audio marker और auto mark hit location जितने भी new setting है यह सब classic में ही आपको समझ में आएंगी तो अभी बस in setting के बारे में जान लो उसके बाद last में वीडियो के end में आपको in setting के बारे में बता में classic में चलके आपको in setting के बारे में बताऊंगा in setting से क्या होगा तो यहाँ पर आप लोग देसे तो उसके बाद मिल जाता है आपको throw consumables जैसे कि आप लोग जानते कि अभी आप लोग फरस्ट इरुरिस्टेट फेक पाते हो तो अगर आप लोग इसको कर देता हूं वहाँ नहीं फेक पाऊँगे किसी को भी throw नहीं कर पाऊगे यहाँ पर आप लोग देसे तो खहीं पर भी throw का option नहीं हो रहा है ठीक है right side throw का option आता है यहाँ पर select करने का option नहीं आ रहा है और मेरे पास आप लोग देसे तो सब कुछ है लेगन अगर मैं उसको कर दीता हूं वहाँ जाके Enable अभी Disable है, तो इसको करते Enable, यहाँ पे Disable है, इसको Enable कर दिया, Enable करने का बद आप लोग राइट सेट यहाँ पे Nade Raid का Option होता है, वहाँ पे Throw करने का Option आ चुका है, जिससे आप लोग टीमेट्स को यहाँ पे Throw करके, जो भी अपने Firsted होते हैं, और जो भी आपका Consumers होते हैं, वह आप लोग फेक के, उसको दे देशते हो Firsted, ठीक है, तो हमेशा आप लोग इसको Enable अखना है, Disable मत करना, आप लोग अगर Disable कर दूगे, तो आप लोग फेक नहीं पाओगे, किसी को भी Firsted Throw नहीं कर पाओगे, तो इसको Enable लगना, इसके बाद Transparent UI Mode, Transparent UI Mode बहुत ही Simple है, इसपे क्लिक करके आप लोग भी जान सकते हो, कि यहाँ पे Question Mark जो बना हुआ है, इसपे क्लिक करते हो, और देखते है कि इसमें क्या है, यहाँ पे आप लोग देशकते हो, जहाँ पे Battleground Mobile इंडिया लिखा होता है, तो आप लोग थोड़ी दिर के लिए उसपे प्रेस करना, आपके Controls Hide हो जाएंगे, Kill Feed, जितने भी चीज होती है, सब कुछ Hide हो जाएगा, और आप लोग यहाँ से Screenshot ले सकते हो, वीडियो बना सकते हो, ठीक है, तो आप लोग इसको Enable कर सकते हो, तो आप लोग Classic में यूज कर पाऊगे, अगर इसको Disable कर दोगे, तो Classic में यूज नहीं कर पाऊगे, उसके बाद यहाँ पे Slide Arena, इसके बार मैं आपको पता ही है रह और यहाँ पे Right में Option आ रहा है, एप पीप का एप पीप कर सकता हूँ, इसके बाद TPP कर सकता हूँ, ठीक है, तो अगर मैं कर देता हूँ, इसको Disable करने के बाद क्या होगा, वो Option ही Gap हो जाएगा यहाँ से, एप पीप और TPP करने वाला, तो अगर आपके में नहीं दिख र है, Disable पे FPP करके मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग दिखाता हूँ, जो मेरा M4 है, वो बिलकुल उपर दिख रहा है, और Fire करने पे भी उपर ही रह रहा है, कहीं नीचे उपर नहीं हो रहा है, एक ही जगहा पे है, लेकिन अगर मैं इसको Dynamic Holding कर देता बहुत ही गजब का दिखता है, तो यहाँ पे Enable कर देते हैं इसको, Enable करने के बद आप लोग देते हैं, M4 विलकुल नीचे जा चुक है, और जैसे फायर करोगे, M4 उपर आ जाएगी, और जैसे आप लोग दोगे, M4 आटमेटिक थोड़ी दिर में नीचे चली जाएगी, तो उपर नीचे होती है, आप लोग इसको Enable कर सकते हो, कुछ भी इससे प्रॉब्लम नहीं होगी, बहुत ही अच्छा दिखता है, उसके बाद Third Person Perspective Camera View, यह 80 पे सेट है, तो 80 पे आप लोग देसे होती हो जो मेरा Character वो इतना ही देख रहा है, अगर मैं इसको 90, तो यहाँ 90 करके मैं आपको दिखाता हूँ, इसको Plus करते है पहले, यहाँ पर पूरा 90 कर देते है, 90 करने के बाद आप लोग देसे हो, जो मेरा Character वो iPad जैसा दिख रहा है, पूरा नीचे तक दिख रहा है, पैर तक आप लोग देसे तो नीचे भी दिख रहा है, और यहाँ पर पूरा आधे से ज्यादा दिखने लगा, अगर मैं इसको फिर से 80 कर दूँगा, तो जो Character है, वो फिर से आधा दिखने लिगए, जैसे कि मोबाइल में दिखता है, वैसे दिखेगा, ऐसे iPad भी भी आप लोग कर सकते हो, इसके बाद Sprint Sentry, यह आपकी यह जो Joystick है, इसकी Sentry है, अगर तो कभी कि भी आपका Character Boat की तरह चलने लगता है, तो हो सकते है कि आपकी Setting यहाँ पे Zero हो गई हो, इसको आप लोग फिर से बढ़ा लेना, बिल्कुल 100 तक बढ़ा लेना आप लोग, तो यहाँ पे Screen थोड़ी से वर्ट नहीं कर देते हैं, फुल करने के बाद क्या होगा, य बहुत प्रॉब्लम होती है, यह भी सेम चीज़ है, जैसे कि Third Person में काम करता है, वैसे कि First Person में भी काम करता है, इसके बाद आते है Assist Feature में, तो Assist Feature में आपको मिल जाता है, सबसे पहले Aim Assist, इसको हमेशा Enable रखना, Enable रखने पी क्या होगा, जैसे कि सामने बंदा है, आप लो तगड़ा मारोगे, तो चाहूँ आप लोग टीडियम में इसको Disable करके Practice कर सकते हो, और Classic में Enable करके बंदों को पेल सकते हो, अच्छे से, इसके बाद यहाँ पर जो New Setting है, वो दिख रहे हैं, तो इनको मैं वीडियो के End में बताऊंगा, तो आप लोग चाहूँ अगर सिब New Setting के बारे में जानना है, तो वीडियो को Skip करके देख लो, आपको पता चल जाएगा, और अगर आपको सभी सेटिंग के बारे में जानना है, तो यहाँ पे आप लोग वीडियो को Enjoy करते हो, आपको पता चल जाएगा, क्या-क्या होता है, उसके बाद आती ही Healing Promote, Healing Promote हमेशा आपको इसको रखना है Enable, Enable रखने पर क्या होगा, जैसी कि आप लोग जोन के बाहर गूम रहे हो, या फिर आपको किसी भी Enemy ने हिट किया, और आपकी एक HP है, तो आपकी जो Healing वाले यहाँ पे Option होते हैं, अगर आपको लेना है यहाँ पे Firsted, आपकी एक HP है तो आप लोग कभी आपके Drink Set होती है, तो वो Automatic आपके हिसाब से, जैसी आपकी HP है, उस हिसाब से आपको Supply करेगा, आपको क्या लेना चाहिए समय, ठीक है, तो यहाँ पे आपको लोग इसको हमेशा Enable रखना, कभी भी Disable मत करना, इसके बाद Continue Use Band, तो आप लोग इसको हमेशा Enable रखना, पे क्लिक करना पड़ता है, लेकिन अगर आपको इसको Enable कर देता हो, तो आपको Bandage पे बार-बार क्लिक नहीं करना पड़ेगा, Enable करने के बाद आपकी जो Bandage जब वो Automatic एक बार क्लिक करो, वो लेता रहेगा, जब तक आपकी HP 70% नहीं हो जाएगी, 75% नहीं हो जाएगी, आपकी 70% आपकी HP हो जाएगी, उसके बाद Bandage लेना बंद कर देगा, उसके बाद Bandage नहीं लेगा, ठीके, एक ही बार आपको क्लिक करना पड़ेगा, और अगर आप उसको Cancel करना चाहते हो, तो Cancel भी कर सकते हो, तो आपको Enable लगना बहुत यची सेटिंग है, उसके बाद Auto Open Door, इसके बार मैं आपको पता है, Enable रखोगी, जो आपका Door है, वो Automatically Open हो जाएगा, Disable कर दोगी, तो आपको Open करना पड़ेगा, फिर बंद करना पड़ेगा, फिर बंद करने पड़ेगा, फिर Open करना पड़ेगा, तो Enable लखना बहुत यची सेटिंग है, उसके बाद आती जो मेरे Crosshair है, वो दिख रहा है, अभी, अभी आप लोग दिख रहा है, और मैं Fire करूँगा, तो आगे Fire जाएंगे, लेकिन अगर मैं आ जाता हूँ, थोड़ा से Left, और यहाँ इसके पास, तो आप लोग यहाँ पर दिख तो जो मेरे Crosshair है, वो Gap हो चुका, और यहाँ पर Red मत करिए, जैसे कि आप यहाँ पर दिख रहा है, जैसे राइट आया, तो यहाँ पर फिर से Red Mark आ रहा है, और जैसे मैं थोड़ा सा बाहरा हूँगा, दिखने लगेगा, और थोड़ा सा ही अंदर आऊँगा, फिर से यहाँ पर Red Mark आ जाएगा, मतलब कि जो Fire है, वो पूरे क पूरे नीचे जा रहा है, वेश्ट जा रहा है, तो हमेशा इसको Enable लगना बहुत ही अच्छी सेटिंग है, मैं आपे Enable कर देता हूँ, Enable यहाँ पे है, और इसके बाद अगर Disable कर दूँगा, तो दोनों जगा पे दिखेगा, आपका Fire आपको लगेगा सामने जा रहा है, कि आप लोग अगर एक गेम में किसी को Follow कर लेते हूँ, उसके बाद Second Game में अगर आपके साथ वो बंदा खेल रहा है, तो Automatically आप लोग फॉलो कर दोगे, अगर यह Enable है यह वाली सेटिंग, उसके बाद यहाँ पे आता है, Zeroscope, Zeroscope Always On रखना, अगर आप लोग यूज करना चाते हो भाई, आपको पता ही, Zeroscope अगयवारे में, तो सभी को पता है, कि ऐसे भी काम करता है, और इसके बाद Fire करने पर Control भी कर सकते हो, और चाहो तो आप लोग ऐसे भी Control कर सकते हो, ठीक है, तो बहुत अच्छी सेटिंग है, Zeroscope On पे आप लोग यूज करते है, तो इशा, Always On करके यूज करना बहुत ही अच्छी सेटिंग है, उसके बाद आती है, Zeroscope Reverse, तो Zeroscope Reverse में क्या होगा, जैसे कि अभी देख सकते है, आप लोग मैं उपर को ले जा रहा हूँ, उपर को जा रहा है, नीचे को ले जा रहा हूँ, नीचे को जा रहा है, लेकिन अग मुझे लगता है 99% लोग यूज नहीं करते होंगे, तो यहाँ पर मेरा भी डिसेबल है, डिसेबल करने पर आप लोग कोई भी कंट्रोल नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर मैं इसको कर देता हूँ, इनेबल, इनेबल करने के बाद एक कंट्रोल एड हो जाएगा, जहाँ प आप लोग ऐसे लोग कर चेकते हैं चाहो हो तो आप लो इस से भी फाइर कर सकते हो, ऐसे किया उसके वाद फाइर कर सकते हैं यहाँ पर एप लोग जबर रहा है, तो बहुत घटीजी अ सेटिंग है जब्हाँ यूज़ा कभी रिखना पहुत ही घटी अَّर बहुत क्मली लो करते auto jump को तो एक auto jump का option आ जाएगा जो कि आप लोग यहां पे दे सकते तो आप लोग जहां पे भी mark करोगे वहां पे automatically jump करा देगा आपको joystick से ले जाने की ज़रूरत नहीं है आप लोग automatically वहां तक चले जाओगे लेकिन guys थोड़ा सा slow जाओगे तो आप लोग इसको help drop पे use मत करना थोड़ा सा दूर जाना है तो आप लोग use कर सकते हो तो समझ में आ गया auto jump में ऐसे work करेगा उसके बाद आती है tap the screen to mark the location ठीक है तो इसके आप लोग enable रखोगे तो क्या होगा मैपको दिखा दूँगा उसके बड़ करने पर क्या होगा यह भी मैपको दिखा देता हूँ तो आप लोग यहां पर दे सकते हैं कोशन मार्क दिख रहा है तो इस पर क्लिक करके पढ़ लेते तो यहां पर when enable you can tap the screen directly mark the location during the flight and jump Deus face तो आप लोग आपर गया होता होता है उसके बाद चलते है नीचे वाली setting में यहां पर दे सकते हैं मेन इन क्लिक करने पर मार्क हो जा रहा हूँ तो आप लोग screen पर ग्लिक करने प्लिक करने पर मार्क हो जाएगा समझ में आ गया है क्या होता है इस सेटिंग से उसके बात चलते है नीचे वाली सेटिंग में यहाँ पर आप लूग दिसेटिंग से जो मिनी मैप है वहाँ पर फायर वाला दिख रहा है लेकिन जो बंदा है यहाँ पर फायर कर रहा है बिल्कुल बगल में लेकिन जो में इसक इसको enable करते हैं Enable करने के राध क्या होगा वो मैंआपको दिखाता हूँ तो थोड़ा सा इसके पास चलते हैं अभी ये fire नहीं कर रहा है थोड़ा सा आगे चलते हैं जैसे fire करेगा तो आप आप दिषक देसे हैं जैसे इसके पास मैं पहुँच रहा हूं यहाँ पे auto mark hit location, इस setting से क्या होगा, यह भी मैपको दिखा देता हूँ, तो आप लोग जब किसी को मारोगे, तो एक hit location होगी, मतलब कि आपके teammates को पता चल जाएगा, अपने कितनी दूरी पे बंदा मारा है, और आपको भी पता चल जाएगा, जैसे कि आप लोगों को पता चल जाएगा, कितनी दूर आपने मारा है, और कहां पे मारा है, exact enemies ahead जैसे होता है, वैसे यह work करेगा, ठीक है, तो mark location है, जैसे आप लोग किसी को hit करेंगे, वैसे ही वहाँ पे mark हो जाएगा, यह setting ऐसे work करते हैं, तो यह basic settings हैं, जिन settings को आप अपने हिसाब से on off करके, अपने gameplay को और भी अच्छा कर सकते हैं, मैंने आपको सबी settings के बारे में detail में बता दिया, आपको पता चल गया होगा, फिर भी अगर आपको कोई doubt रहे गया, अब अगर तुम लोग उन खूबसूरत प्राणी में से एक हो जिसने अभी तक subscribe नहीं किया, तो आप सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है, उस पर विमल्थ होगो या रचनी कंदा, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए, बाए!